भारत के प्रमुख कॉटन उत्पादक महाराष्ट्र की मंडियों में कॉटन की आवक काफी कम हो गई है। इसके बावजूद दाम स्थिर है। किसी भी मंडी में दाम इस आठ हजार रुपये quintal तक भी नहीं पहुंचा है, जबकि वर्ष 2021 और 2022 में दाम 9000 से 12000 रुपये प्रति quintal तक मिल रहा था। किसानों की लागत बढ़ी है, लेकिन दाम घट गया है। हालांकि अभी मिल रहा दाम इसके न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से अधिक है, लेकिन जिन किसानों को पिछले वर्षों में बहुत अच्छा दाम मिल चुका है, अब उन्हें पहले से कम दाम पर बेचने पर अच्छा नहीं लग रहा है। किसान इस साल भी कम उत्पादन की वजह से दाम बढ़ने की उम्मीद कर रहे थे, लेकिन अब यह गिरकर सात हजार से सात हजार आठ सौ रुपये प्रति quintal तक के रेट पर स्थिर है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार 25 जून को राज्य की सिर्फ छह मंडियों में कॉटन की नीलामी हुई। एक भी मंडी में आवक एक हजार quintal भी नहीं रही। इसके बावजूद दाम आठ हजार रुपये के पार भी नहीं पहुंचा। वर्धा जिले की हिंगणघाट मंडी में राज्य में सबसे अधिक 900 quintal कॉटन बिकने को आया। इसके बावजूद मध्यम रेशे वाले का न्यूनतम दाम सिर्फ छह हजार रुपये प्रति quintal ही रहा, जो MSP से भी कम है। केंद्र सरकार ने 2023 से 24 के लिए मध्यम रेशे वाले कॉटन की MSP 6,620 रुपये प्रति quintal तय किया हुआ है। हालांकि अधिकतम दाम 7,805 रुपये प्रति quintal रहा, जो MSP से अधिक है। बोर्ड के अनुसार 26 जून को अमरावती मंडी में सिर्फ पचासी quintal कॉटन बिकने आया। इससे पहले 25 जून को यहां 75 quintal की आवक हुई थी। इसी प्रकार 25 जून को नागपुर की सावनेर मंडी में 500, नागपुर की ही परशिवनी में बानवे, बुल्ढाना जिले की खामगांव में पचानवे और वर्धा जिले की पुलगांव मंडी में 100 quintal कॉटन बिकने आया। कम आवक की वजह से ऐसा लगता है कि अच्छे दाम की उम्मीद में कुछ किसानों ने कॉटन स्टोर करके रख लिया है। Bureau report, market times TV.